I'm not a financial advisor. Nothing in this video should be considered financial advice. Crypto market are speculative and highly volatile and you can lose everything you invest.
Crypto currency में जब भी हिस्ट्री लिखा जाएगा जिसमें आपको मार्च 2024 एक यूनिक पल के रूप में जरूर दर्शाया जाएगा। यहाँ पे एक न्यू ऑल टाइम हाई बनते हुए आपको दिखा है। तो ये जो पल है, ये जो मंथ है और ये जो आपका ईयर है 2024, ये काफी ज्यादा यूनिक है दोस्तों। तो यहाँ पे हम लोग मार्च 2024 का टॉप न्यूज को कवर करेंगे, इसके साथ ही Top Gainer coin के ऊपर नजर डालेंगे और इसके साथ ही टॉप लूजर कॉइन के ऊपर भी हम लोग नजर डालने वाले हैं। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे बिटकॉइन का Technical Analysis, जिससे कि आपको अंदाजा होगा कि मार्केट कहाँ पे जाएगा। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला न्यूज हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे जो एफ टी एक्स एक्सचेंज का कोलैप्स हुआ था, उनका जो सीईओ है उनको 25 साल का जेल हो चुका है। ये सबसे बड़ा न्यूज है इस मंथ का, क्योंकि वहाँ पे जब ये कोलैप्स हुआ था तो लोगों का बहुत ज्यादा पैसा जो है डूब चुका था दोस्तों, आपको ये पता होगा। तो इनको जेल होना जरूरी था, ये अब हो चुका है। ये भी एक आपको यूनिक पल के रूप में आपको दर्शाया जाएगा जब भी क्रिप्टो का इतिहास लिखा जाएगा। इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले न्यूज के तरफ। तो यहाँ पे आप देखोगे एलोन मस्क ने एक ट्वीट किया था जिसमें आपको दो डोज के, आ, यहाँ पे पीक दिखाया गया था, जिसके तहत आप लोग देखोगे कि यहाँ पे doge coin में काफी ज्यादा इंक्रीमेंट देखने को मिला है सिर्फ एक इनके ट्वीट के कारण। तो ये भी एक अच्छी बात है कि एलोन मस्क जो है फिर से एक्टिव हो गए हैं doge coin के ऊपर और कहीं ना कहीं ये जो है बिटकॉइन की ओर इशारा कर रहा है, जिससे कि आपको इसमें प्राइस इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। और एक चीज और जो है आपको बता देता हूं, ये bitcoin halving जो है आपका यहाँ पे काउंटडाउन शो कर रहा है, 20 दिन अभी बचा हुआ है, इसके बाद बिटकॉइन का जो है हाल्विंग स्टार्ट होगा। तो ये भी एक बड़ी न्यूज है क्योंकि पिछले 4 सालों से लोग इंतजार कर रहे थे। आपको पता होगा हाल्विंग 4 साल में एक बार ही होता है, तो ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट होने वाला है बिटकॉइन के लिए, क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए। और यहाँ पे आप देखोगे एक और न्यूज जो है काफी ज्यादा बड़ा है क्रिप्टो रेगुलेशन को लेकर। तो यहाँ पे नाइजीरिया का जो सेंट्रल बैंक है वो चार्ज में नहीं है क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करने के लिए, ऐसा इसलिए क्योंकि ये इनके अधिकार के अंदर नहीं आता है। यहाँ पे उनके गवर्नर ने बोला है कि यहाँ पे इनको कोलैबोरेट करना पड़ेगा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के साथ, उसके बाद इस पे देखा जाएगा कि इसे रेगुलेट करना चाहिए या नहीं। तो ये भी एक बड़ा न्यूज है। आपको पता होगा कि पिछले दिनों से काफी सारे देश में आपको देखने को मिल रहा है कि इसे रेगुलेट किया जाए और कैसे किया जाए, कितना टैक्स लगाया जाए, काफी ज्यादा यहाँ पे चर्चा बनता हुआ आपको इस पे दिख रहा होगा पिछले एक या दो सालों से। अब यहाँ पे हम लोग नजर डालते हैं बिटकॉइन के Technical Analysis के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे चार्ट जो मैं पहले से ड्रा करके रखा हूँ, यहाँ पे अभी जो है मार्केट पचहत्तर हजार डॉलर जाएगा कि नहीं ये देखना बिल्कुल नया होगा, क्योंकि यहाँ पे ये आपका मार्केट गया था तिहत्तर हजार छह सौ उनासी के आसपास और अभी फिलहाल मार्केट चल रहा है सत्तर हजार के आसपास। तो यहाँ से कितना तक ये जा सकता है इस पे चर्चा करना बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि बहुत से लोगों का मानना है कि यहाँ से जो है ये प्राइस जो है ऊपर के तरफ बम्प करेगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से थोड़ी बहुत आपको नीचे की तरफ जाते हुए दिखेगा। मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो आप यहाँ से लेवल देख रहे हो, ये लेवल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, जो मैं यहाँ पे ऐसे ड्रा करके रखा हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो लेवल आप देखोगे, ये लेवल जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें काफी ज्यादा आपको वेरिएशन बनते हुए दिखा है। मैं इसे अब इरेज करके यहाँ पे आपको कुछ चीजों को मेंशन करता हूँ। यहाँ पे देखोगे जब यहाँ से ये प्राइस आया है उसके बाद यहाँ पे ये नीचे की तरफ आया और इसके बाद यहाँ पे इसे जो है ये आपको रीचेक करेगा, यहाँ पे इसे ये टेस्ट करता है। जब ये इसे टेस्ट करेगा उसके बाद अगर इसे ये क्रॉस करता है, अगर वीकली कैंडल जो है इसके ऊपर क्लोज होता है तो आपको यहाँ पर जाते हुए मार्केट दिख सकता है 75,000 डॉलर के आसपास। नहीं तो यहाँ से मार्केट फिर से नीचे कोलैप्स की तरफ आएगा। क्रैश होने के बाद मार्केट ज्यादा से ज्यादा आपको यहाँ तक जाते हुए दिख सकता है, जो कि 59,000 के आसपास आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से अब एक चीज बनता हुआ ये दिख रहा है कि अभी क्या करना चाहिए, अभी कौन सा पोजीशन हम लोग को बनाना चाहिए। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि अभी जो है मार्केट का स्थिति है ये साइडवेज में है, आपको यहाँ पे इस कंडीशन में दिख रहा होगा। तो अभी मुझे लगता है कि वेट एंड वॉच करने का स्थिति बना हुआ है। जब तक यहाँ से मार्केट ऊपर की ओर क्रॉस न करे आपको एंट्री नहीं लेना है, या तो आपको इस लाइन जो कि उनहत्तर हजार डॉलर का है इसके ये क्रॉस होने के बाद अगर वीकली चार्ट जो है इसके नीचे बनता हुआ दिखेगा तो आप नीचे शॉर्ट के पोजीशन बना सकते हैं। और अगर यहाँ पे आप देखोगे ये पचहत्तर हजार डॉलर के आसपास ये जाएगा, उसके बाद आप लॉन्ग के पोजीशन वहां पे बना सकते हैं, लेकिन अभी आपको वेट एंड वॉच करना है। अब मैं आपको ले चलता हूं कुछ Top Gainer कॉइन के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा अगर इस वीक की बात किया जाए तो यहाँ पे 52% के आसपास इंक्रीज होता हुआ दिखा है, जिसका की नाम है डॉगवी फैट, और यहाँ पे ये 3.56 डॉलर के आसपास आपको चलता हुआ दिख रहा है, जो कि सोलाना ब्लॉकचेन के ऊपर ये बना है। ये सोलाना का मीम्स कॉइन है और ये चार डॉलर के आसपास आज के दिन ये गया है। तो ये जो है सबसे ज्यादा यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। और सोलाना का तो आपको पता ही है कि क्या चल रहा है, मैंने पिछले वीडियो में अपना बताया था। आप चैनल के प्लेलिस्ट से या वीडियोज में जाकर उसे वॉच कर सकते हैं, उसका price prediction मैंने ऑलरेडी बना चुका है। अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं बिटकॉइन कैश के ऊपर, तो ये जो है सेकंड गेनर आपको यहाँ पे दिख रहा है जो कि बी सी एच है। यहाँ पे 590 डॉलर के आसपास इसका अभी प्राइस है और ये 48% जो है इंक्रीज हुआ है। ये जो आपको देखने को मिल रहा है। और ये जो कॉइन है दोस्तों, यहाँ पे लो फी लगता है, हायर प्राइवेसी है, लार्जर ब्लॉक साइज है, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूनिक कॉइन है। इस पे हम लोग डिटेल में बाद में चर्चा करेंगे। अभी यहाँ पे देखते हैं तीसरे कॉइन के ऊपर, तो यहाँ पे 42% के आसपास इंक्रीज हुआ है मेंटल में। तो यहाँ आप देखोगे ये इथेरियम लेयर 2 पे ये वर्क करता है दोस्तों, तो ये कॉइन भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव इस बार आपको देखने को मिला है। यहाँ पे ई कैश पे हम लोग बात करेंगे तो ये 36% के आसपास इंक्रीज होता हुआ दिखा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको यूनिक दिख रहा होगा, क्योंकि काफ़ी समय से ये जो है काफ़ी ज़्यादा नीचे चल रहा था, लेकिन इस वीक में काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है। अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे doge coin के ऊपर, जो कि एलोन मस्क के ट्वीट के बाद आप देखोगे कि ये यहाँ पे 35% से इंक्रीज हुआ है, तो ये भी एक इंप्रेसिव बनता हुआ यहाँ पे दिखा है दोस्तों। अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं टॉप लूजर के ऊपर। यहाँ पे kucoin में आप देखोगे तो ये 18% के आसपास ये नीचे गया है, तो ये अच्छी बात नहीं है kucoin के लिए, क्योंकि kucoin बड़ा एक्सचेंज है और इनका जो खुद का कॉइन है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे नीचे की तरफ गया है, तो यहाँ से आपको थोड़ी बहुत निराशा देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद यहाँ फैंटम के ऊपर हम लोग नजर डालेंगे तो यहाँ पे 15% के आसपास ये वीकली यहाँ पे डिक्रीमेंट देखने को मिला है। अब अगले कॉइन के ऊपर नजर डालते हैं तो यहाँ पे कास्पा पे हम लोग देखेंगे तो ये 10.5% के आसपास ये नीचे गया है। ये प्रूफ ऑफ वर्क एल्गोरिथम पे वर्क करता है दोस्तों, तो यहाँ से भी आपको थोड़ी बहुत निराशा देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर बात किया जाए बिटेंसर के बारे में तो यहाँ पे 8.56% के आसपास डिक्रीमेंट देखने को मिला है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं दोस्तों हीलियम के ऊपर। यहाँ पे 3.71% के आसपास यहाँ पे नीचे की तरफ ये जाते हुए दिखा है। हीलियम जो कॉइन है, Helium is a decentralised network for internet of things devices. यहाँ पे इंटरनेट और उसके डिवाइसेस के लिए ये डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है। तो ये कॉइन काफी ज्यादा पॉपुलर भी है, लेकिन यहाँ पे इस वीक में ये थोड़ी बहुत नीचे आता हुआ दिखा है। तो कुल मिलाकर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हमने सारे चीजों को कवर किया है। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज जो कि मार्च 2024 का था, इसके साथ ही बिटकॉइन का Technical Analysis भी आपको बताया है और टॉप लूजर और Top Gainer coin के भी बारे में आपको बता दिया है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा। तो अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।